प्लांटर प्लांटर में आप लोगों का स्वागत है। आज हम जो है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके वीडियो बना रहे हैं और इस टाइम जैसी सिचुएशन है उस टाइम पे आप adenium के साथ में क्या कुछ एक्टिविटी अपने को करनी है। तो तीन ज़रूरी काम हैं अभी जो सीडलिंग के साथ अपने को प्लान करने हैं, तो उसी के बारे में जो है आज का वीडियो हमने प्लान किया है। तो सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो दोस्तों वीडियो आज का हम शुरू करते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे दो तीन सीडलिंग मेरे पीछे रखे हुए हैं। इसके अलावा नीचे जो है अपन ने यहाँ पे भी जो है अपने सीडलिंग रखे हुए हैं। तो इसी के बारे में जो है अपन क्या कुछ इनके साथ अपने को एक्टिविटी, ये जो समय है ये परफेक्ट टाइम है कि ये तीन काम जो है आज अपन करेंगे। जो ये आपको आपके अगर सीडलिंग है या छोटे प्लांट्स हैं उनके साथ अपने को कर लेना है, जिनको आपको रिपोर्ट नहीं करना है <clears throat> क्योंकि रिपोर्ट इनको जो है लगभग हमने चार एक महीने हुए होंगे लगभग जब भी हमने इसको रिपोर्ट किया है। मीडिया फ्रेश है, तो आपने को क्या क्या एक्टिविटीज़ करनी है वो हम देखते हैं और उसके फ़ायदे के बारे में भी अपन जो है डिस्कस करेंगे। तो अपन शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले जो है आप आपके adenium ले लीजिए और सबसे पहले अपने को अगर क्या करना है, इसकी जो टिप है अगर आप पिंचिंग करना चाहें तो पिंचिंग कर सकते हैं, और आप पिंचिंग कंफर्टेबल नहीं है तो चाकू या शार्प ब्लेड जो है साफ़ साफ़ चाकू या ब्लेड अपने को लेना है और उसको जो है अपने को सैनिटाइज़ कर लेना है अच्छी तरह, और सैनिटाइज़ करके जो है अपने को इसको जो है टिप को प्रून करना है इससे, या पिंचिंग आप कर सकते हैं तो पिंचिंग अपने को कर लेनी। तो जैसे अब ये इतना बड़ा है, अब अपने को ध्यान भी क्या रखना है दोस्तों कि पिंचिंग या जो कट उसी को अपने को करना है जिसकी अपने को ब्रांचिंग बढ़ानी हो। सिर्फ ऐसे नहीं कि जितने भी आपके adenium है सभी की जो है आपको ब्रांचिंग बढ़ाने की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये ग्राफ्टेड वाले हैं, ग्राफ्टेड मतलब मल्टीपेटल वाले हैं ये adenium. और <clears throat> इस पर मैं चाह रहा था कि इनकी जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट है कि इस पर फ्लावर बहुत सुंदर आते हैं। तो फ्लावर सुंदर आते हैं तो अपने को क्यूडेक्स के ऊपर तो फोकस है ही है, साथ में अपना फोकस जो है मेन ब्रांचिंग के ऊपर है कि जितनी ज़्यादा ब्रांचिंग होगी, प्रोफ्यूज्ड ब्रांचिंग होगी, उतना ही ज़्यादा जो है अपना adenium जो है सुंदर बनेगा बाद में। और ब्रांचिंग जिस जिसमें आपको बढ़ानी है, आपको अरेबिकम के अगर सीडलिंग है तो उसमें ये नहीं करनी है आपको एक्टिविटी, या जिसमें बहुत सुंदर फूल आते हैं उस पर आपको एक्टिविटी ये नहीं करनी है, या जिस पे भी अपने को लगता है कि ब्रांचिंग अपने को बढ़ानी है तो उसी के ऊपर ही जो है आपको ये एक्टिविटी अपनी प्लान करनी है। ये जो पहली पहली पिंचिंग वाली और कट करने वाली, बाकी जो आगे की एक्टिविटी हैं दो, वो आप सभी एडेनियम्स के लिए अपने करिए, जो भी छोटे आपके पास सीडलिंग हैं उनके साथ में। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसकी जो टिप अपने को एक बार देख लेना है कि लगभग लगभग जो है अपन कितना हिस्सा इसका जो है कट करेंगे। तो अपन चाह रहे हैं कि जैसे बहुत ज़्यादा जो है लंबा नहीं अपने को रखना है, तो इसको लगभग यहाँ से अपन ने इसको कट कर लिया और कट करके जो है एंटी फंगल इस पर अपने को लगा लेना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि इसकी जो ब्रांचिंग आएंगी वो नीचे से निकल आएंगी, क्योंकि अभी इतना मोटा नहीं है इसका स्टेम जो है कि जिसकी वजह से जो है ये कट पार्ट अपने को बाद में दिखाई दे। तो अभी अपन काट लेंगे तो अभी जैसे सिंगल ट्रंक था ये, तो इसकी जो है ब्रांचिंग बढ़ जाएगी। दूसरा अपने को क्या करना है दोस्तों, इस तरीके की लकड़ी जैसे मैंने पहले बताया अपने को इसकी गुड़ाई कर लेनी है अच्छी तरह। क्यों क्यों कर लेनी है, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे कि लगभग बारिश बंद हुए तीन चार दिन हो गए हैं, मगर फिर भी जो है इसका मीडिया जो है बिल्कुल अभी भी गीला है। तो इसको जो है अपन थोड़ा थोड़ा सा अगर इसमें गुड़ाई कर लेंगे तो मीडिया जो है बिल्कुल ड्राई आउट, ऊपर ऊपर का जो है अच्छी तरह ड्राई आउट होने लगेगा और नीचे तक जो है हीट, जो सन की हीट है प्लस एयर का सर्कुलेशन नीचे बढ़ेगा तो डिजीज़ नहीं आएगी। नहीं तो क्या होगा कि लंबे समय तक अगर इसके अंदर भरी रहेगा पानी और ये गीलापन इसके अंदर अगर बना रहा लंबे समय तक तो जो है इसके अंदर जो है डिजीज़ आ सकती है। इसके अलावा अपने को और क्या करना है दोस्तों, जैसे मैं एक adenium से बताता हूँ आपको, ये वाला जैसे, तो इसके अंदर क्या आप देख रहे होंगे कि जैसे मैंने पहले भी वीडियोज़ में बताए, ये जो डेड लीव्स हैं, ये सूखी हुई पत्तियां आप देख रहे होंगे, तो ये सूखी हुई पत्तियों को जो है अपने को हटा देना है। इस तरीके की जो भी सूखी हुई पत्तियां हैं या थोड़ी बहुत येलो भी अगर कोई हो रही है पत्ती तो उसको भी अपने को रिमूव कर लेना है। तो इनको रिमूव करने से क्या होगा कि पानी के कांटेक्ट में आके अंदर फंगस नहीं आएगा, जैसे पहले वीडियोज़ में मैं आपको बता चुका हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपके पास छोटे सीडलिंग हैं तो उनको अंदर जो है आपको केयर करनी बहुत ज़रूरी है। और इस टाइम पे जो है परफेक्ट टाइमिंग है इसकी पिंचिंग करने के लिए और कट करने के लिए। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे जो वेदर अब क्लीन हो गया है, धूप आने लग गई है दिन में, हवा में ज़रूर ठंड है मगर मौसम जो है अच्छा है और धूप आने लग गई है। तो अभी जो है इसमें नई ग्रोथ शुरू होगी, उससे पहले पहले जो है अपन इसको अगर पिंचिंग कर देंगे और ऊपर से इसको जो है ब्रांचेस को कट कर देंगे तो नई ब्रांचेस आना, जब समय ऐसा आएगा कि जब इसको ग्रोथ करनी चाहिए, जैसे अभी पाँच सात दिन में नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी, तो उससे पहले पहले जो अगर अपन इसको पिंचिंग और कट कर देंगे तो नई ग्रोथ आने में बहुत सहायता रहेगी और स्पीडली जो है अपना adenium ग्रो करेगा। और इस तरीके से जैसे अपन इसकी गुड़ाई भी कर देंगे तो रूट डिजीज़ नहीं आएगी। और इसके बाद में जो है इसके अंदर क्या न्यूट्रिशन अपने को देना है, क्या क्या अपने को इसके अंदर जो है न्यूट्रिएंट्स अपन दे सकते हैं, क्या फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, उसके बारे में जो है आगे अपन और वीडियो प्लान करेंगे। तो दोस्तों ही Akshar plant and planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।